जोडो जोडो सबसे पहले मैं आपका धन्यवाद करना चाहता हूँ कि आपने मुझे लोक सभा में री इंस्टेट किया और पिछली बार जब मैं बोला पिछली बार जब मैं बोला तो शाहिद मैंने आपको थोड़ा कश्ट भी पहुँचाया क्योंकि मैंने इतनी जोरों से अदानी जी पे फोकस किया कि जो आपके सीनियर नेता है शायद उनको थोड़ा कश्ट हुआ तो वो जो उनको कश्ट हुआ पिजिक हुआ है ने में एस का यूचाय आपकेस हुआ है यह में वभी कर्श़ों है ए говорят मचा मचा सुन यह श कobra तो तो वो जो कश्ट हुआ उसका उसका असर शायद आप पे भी दोड़ा हुआ तो इसके लिए मैं आप से माफी मांगता हूँ मगर मैंने सिर्फ सचाई रखी थी मगर मगर आज आज जो आज जो मेरे बीजेपी के मित्र है आज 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 और दरो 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 तो आज आज कोई घबराने की जरुरत नहीं है आज मैं अपना बाशन मेन जो बाशन है वो अधानी जी पे नहीं बोलने जा रहा हूँ तो आप रिलाज्स कर सकते हैं आप शांत रह सकते हैं क्योंकि मेरा बाशन आज दूसरी डारेक्शन में जा रहा है रूमी ने कहा था रूमी ने कहा था जो शब्द रूमी ने कहा था जो शब्द दिल से आते हैं वो शब्द दिल में जाते हैं तो आज मैं दिमाग से नहीं बोलना चाह रहा हूँ मैं दिल से बोलना चाह रहा हूँ और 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 मैं और मैं आज मैं आज आप लोगों पर इतना अक्रमन नहीं करूँगा मतलब एक दो एक दो गोले जरूर मारूंगा मगर इतना नहीं मारूंगा तो आप रिलाक्स कर सकते हैं जरियर माद जरियर माद अरे रिलाक्स अमन्पी जीहाई समाद लेंगे अब लोगा पिछले साल 130 दिन के लिए मैं भारत के एक कोने से दूसरे कोने तक गया अकेला अकेला नहीं बहुत सारे लोगों के साथ सारे ये हमारा टाइम खत्म करने का साजेशन समुदर अधीर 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 समुदर समुदर के समुदर के टट से माले सदर्शे प्लीच प्लीच ऐसे धमकाने का बाकिमत बोले आपे आप प्लीच मैं समुदर के टट से कश्मीर के बरफीली पहाडी तक चला नहीं लदाक को मैंने नहीं छोड़ा यात्रा अभी खतम नहीं हुई है यात्रा जारी है और जरूर लदाक आएंगे गबराइए मल बहुत सारे लोगों ने बहुत सारे लोगों ने मुझसे पूछा यात्रा के दौरान यात्रा के बाद किराहुल तुम क्यों चल रहे हो क्या तुम्हारा लक्ष क्या है कन्या कुमारी से कन्या कुमारी से कश्मीर तक क्यों जा रहे हो और जब वो मुझसे पूछते थे शुरुआत में मुझे मेरे मुझसे जवाब नहीं निकलता शायद मुझे ही नहीं मालूम था कि मैंने ये यात्रा क्यों शुरू की जब मैं जब मैं कन्या कुमारी से शुरू हुआ मैं सोच रहा था मैं हिंदुस्तान को देखना चाहता हूँ समझना चाहता हूँ लोगों के बीच मैं जाना चाहता हूँ मगर गहराई से मुझे मालूम नहीं थोड़ी देर में मुझे बात समझ आने लगी जिस चीज से मुझे प्यार था जिस चीज के लिए मैं मनने को त्यार हूँ जिस चीज के लिए मैं मोधी जी की जेलों में जाने को त्यार हूँ जिस चीज के लिए मैंने दस साल हर रोज गाली खाई उस चीज को मैं समझना चाहता था ये है क्या जिसने मेरे दिल को इतने आप रनिंग कमेंटरी बंद करें तो हम भी चलो करेंगे जिस चीज जिस चीज ने मेरे दिल को इतनी मजबूती से पकड़ रखा था उसको मैं समझना चाहता हूँ शुरुआत में जैसे मैंने शुरू किया सालों से मैं हर रोज आठ दस किलोमेटर दोड़ता हूँ तो मेरे दिमाग में था कि अगर मैं दस किलोमेटर दोड़ सकता हूँ तो पच्चिस किलोमेटर चलने का क्या मतलब कोई बड़ी बात नहीं है कि मैंने सोचा था आज मैं उस भावना को देखूं तो वो अहंकार था कि मैं ये कर सकता हूँ ये कुछ नहीं है तो मेरे दिल में उस समय अहंकार था मगर मगर भारत अहंकार को एक गम मिटा देता है एक सेकंड में मिटा देता है तो हुआ किया दो तीन दिन में मेरे घुटने में दर्द शुरूओ गया पुरानी इंजरी थी और जबर्दस दर्द हर रोज मैं उठू और मेरे घुटने में दर्द हर कदम में दर्द तो पहले दो तीन दिनों में जो अहंकार था जो मतलब भेडिया जो निकला था वो चीटी बन दे एक गम जो हिंदुस्ताइन को अहंकार से देखने निकला था वो पूरा पूरा अहंकार गायब हो गया और रोज मैं डर्दर के चलूँ कि क्या मैं कल चल पाऊंगा ये ये मेरे दिल में डर्द था और जब भी ये डर बढ़ता था जब भी ये डर बढ़ता था कहीं ना कहीं से कोई ना कोई शक्ती मेरी मदद कर देते हैं एक दिन मैं सेह नहीं पा रहा था एक जोटी सी लड़की आती है मुझे चिठी दे देते हैं मैंने चिठी खोली आठ साल की थी उसमें लिखा था राहूल आएम वाकिंग विद यू डॉन्ट वारी उसने मेरे पैर में चोड देखी और उसने अपनी शक्ती मुझे देए सिर्फ उसने नहीं लाको लोग में और शुरुआत में जब मैं चल रहा था कोई किसान आता था कोई किसान आता था मैं एक दम उसको पहले उसको अपनी बात बताता था कि आपको ये करना चाहिए आपको इस प्रकार से काम करना चाहिए मगर इतने लोग आए हजारों लोग आए कि थोड़ी देर में मैं बोल नहीं पाया मैं जो मेरे दिल में बोलने का डिजायर था वो बंद हो गया बोली नहीं पाया क्योंकि इतने लोगों दे बोलना था और एक सनाटा सा चाह गया भीड की आवाज थी भारत जोड़ो भारत जोड़ो भारत जोड़ो और जो मेरे से बात करता था उसकी आवाज में सुनता लिया हर रोज सुबह छे बज़े से रात साथ आठ बज़े तक आम आदमी गरीब अमीर बिजनसमें किसान मजदूर सब की आवाज आ रहूं आ रहूं आ रहूं आ रहूं आ रहूं आ रहूं आप आप कल से रुके हैं अब थोड़ा और रुक लाओ आज दर मिन रुक जाओ तो ये चलता गया मैं बात सुनता गया और फिर मेरे पास एक किसान आया और किसान में हाथ में रुई पकड़ी हुई थी और उसने मुझे कहा उसने कहा उसने मुझे कहा मेरे आप में देख कर उसने मुझे अपना वो रुई रुई का बंडल दिया और उसने कहा राहुल जी ये ही बचा है मेरे खेट का मेरे खेट का ये ही बचा है और कुछ बचा नहीं है मैंने उससे जो मैं नॉर्मली सवाल पूछता था भाया आपको भीमा का पैसा मिला वो पूछा भीमा का पैसा मिला वो पूछा और किसान ने मेरा हाथ पकड़ा किसान मुझे कहता है कि नहीं राहुल जी मुझे भीमा का पैसा नहीं मिला हिंदुस्तान के बड़े उद्योग पतियों ने वो मुझसे छीन लिया मगर इस बार बड़ी अजीब सी चीज हुई जब मैंने किसान को देखा और वो मुझसे बोल रहा था तो जो उसके दिल में दर्द था वो मेरे दिल में आया जो उसके आँखों में शरम थी जब वो अपनी भीबी से बात करता था वो शरम मेरे आँखों में आई जब हाँ जब जब उसकी जो भूख थी वो मुझे समझाए और उसके बाद यात्रा बिल्कुल बदल गई मुझे भीड के वाज नहीं सुनाई देती थी मुझे सिर्फ उस व्यक्ति के वाज सुनाई देती जी जो मेरे साथ बात कर रहा था उसका दर्द उसकी चोट उसका दुक मेरा दुक मेरी चोट मेरा दर्द बन गया भाई और बेनो लोग कहते हैं लोग कहते हैं कि ये देश है कोई कहता है ये अलग-अलग भाशाएं है कोई कहता है ये जमीन है, मिटी है कोई कहता है ये धर्म है ये सोना है ये चांदी है मगर भाईों और बेनों सच्चाई है कि ये देश एक आवाज है ये देश शिरफ एक आवाज है ये देश इस देश की लोगों की आवाज है इस देश के लोगों का दर्द है दुख है, कटिनाई है और अगर हमें इस आवाज को सुनना है तो हमारे दिल में जो अहंकार है हमारे जो डिजायर्ज है हमारे जो सपने है उनको हमें परे करना पड़ेगा जब हम अपने सपनों को परे करते हैं तब हमें हिंदुस्तान की आवाज सुनाई देती है तब तक हिंदुस्तान की आवाज हमें नहीं सुनाई देती है अब आप कहोगे ये बात मैंने नॉन कॉन्फिडंस मोशन में क्यों कि इसका क्या मतलब है कि भारत एक अवाज है भारत लोगों का दुख है भारत लोगों ककश्ट है मुश्किले हैं क्योंकि बाई और भेहनों है है अब पूरा सुष्ण समय चमया रहत को मिलगा फिर रखाने अच्छाम को अधिन्म पॲेगा के नौर्चर Lश कोम्ए लेगा अब Administration पर आप में मत रोकेगा न पर आप म explosividad डॉक एफेगा ऑन और दो ओएफेगा आप को मत रोकेगा सहो हमद देख रहे हैं सब सुन रहे हैं आप हमको फिर्मास रोकिए गासी तो स्पिकर सर भारत एक आवाज है भारत इस देश के सब लोगों की आवाज है और अगर हम उस आवाज को सुनना चाहते हैं हमें आहंकार को नफरत को मिटाना पड़े को स्पिकर सर कुछी दिन पहले मैं मनेपूर गया हमारे प्रधान मंत्री नहीं गए आज तक नहीं गए क्योंकि उनके लिए मनेपूर हिंदुस्तान नहीं है मैंने मनेपूर शब्द प्रयोग किया मगर आज की सचाई ये है कि मनेपूर नहीं बचा है मनेपूर को आपने दो भाग में कर दिया है मनेपूर को आपने बाट दिया है तोड़ दिया है मैं मनेपूर में रिलीफ कैंप के में आज आ रहा हूं मनिपूर में रिलीफ कैंप में मैंने महिलाँं से बा कर देखेंगे कर देखेंगे और बनेपुर के कैम्प्स में मैंने महिलाओं से बात की बच्चों से बात की जो हमारे प्रदान मंत्री जी ने आज तक नहीं किया एक महिला मुझे कहती है मैंने उनसे पूछा बेहन क्या हुआ आपके साथ मंत्री भड़े क्नास सब्सक्राइब कि एक सब्सक्राइब होंगे तो पूरे सांस सब खड़े होगे पूरे सांस सब खड़े होगे धेड की तो मैं मैं बहुत साही माहिला हों से बात किया मगर मैं आपको दो धारन देना चाहता हूं एक मैला मुझे कहती है मैंने का किया हुआ तुम्हारे साथ कहती है मेरा चोटा सा बेता एक ही बच्चा था मेरा एक ही बच्चा था मेरा मेरे सामने मेरे आखों के सामने उसको गोली मारी है मैं पूरी रात आप सोचिए आप अपने बेटे के बारे में बेटों के बारे में सोचिए मैं पूरी रात उसकी लाश के साथ लेटी रही जूप नहीं जूप आप बोलते हो जूप मैं नहीं बोलता हूँ मैं पूरी रात उसकी लाश के साथ लेटी रही और फिर मुझे डर लगा मुझे डर लगा, मैंने अपना घर छोड़ दिया जो भी मेरे पास था, वो मैंने छोड़ दिया मैंने उन्से पूछा, कुछ तो लाई होगी कहती है नहीं, सिर्फ मेरे जो कप्ड़ें हैं ये मेरे पास है और फिर इधर उदर धूंटती है और एक फोटो निकालती है और मुझे कहती है ये ही मेरे पास अब बची है एक और एक और उधरन एक और उधरन दूसरे कैम्प में में एक महला मेरे सामने आती है मैं उससे पूछता हूँ तुम्हारे साथ क्या हुआ क्या हुआ तुम्हारे साथ और जैसे ही मैंने ये सवाल पूछा जैसे ही मैंने ये सवाल पूछा आप महिला का दर्द नहीं सुन सकते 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 जैसे ही मैंने उससे ये सवाल पूछा बैठो जैसे जैस सर जैसे ही मैंने उससे सवाल पूछा तुम्हारे साथ क्या हुआ वैसे ही एक सेकंड में वो कापने लगी उसने अपने दिमाग में वो द्रिश्टे देखा और वो बेहोश हो गए मेरे सामने कापती हुई बेहोश हो गए तो ये मैंने आपको सिरफ दो धारंदिये हैं स्पीकर सर इन्होंने मनिपूर में हिंदुस्तान की हत्या की है सिर्फ मनिपूर को नहीं हिंदुस्तान की हत्या की है इनकी राजनेती ने मनिपूर को नहीं हिंदुस्तान को मनिपूर में मारा है हिंदुस्तान को कतल किया है हिंदुस्तान का मदर किया है अरे दो भाग किये हैं चारब करेंजे माने समी सदेश्द का हूँगा शांती रखें फ्लीज प्लीज मनियब दोर हाँ क्या बोले हैं अब बोलिए से एक आरे बाग क्या पागा है विली टेलो बे ख्राब कॉंगरस पाकिश्च के बजा से जब मुझिए ऑने मे खालते हैं आइभे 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 हो गया हो गया हो गया हो गया था पन क्जिन दिफुन आचाथे आप आप अशन सुना यह रहे प्लीज बैठिए भाझ वैडिज बैठिए प्लीज बैठिए इस आधी करो जुष है अचकी, एक दो स्मुखिया है, आपर शिए गार, आप बाता ही। यजिन पीर्ध पर चुमनेक centre, इस अचे जो बिस पूंट कर दासी थेटा है य। प्लिज बालू जी प्लिज बालू जी प्लिज एक प्रिपली प्लीज बेटिए मान्य सदक्ष्ट गान जिस तरीके का विहार आप टेमील पर आतर कर रहा है इस तरीके से स्थश्वअनी चलेगा यथी तरीका ठीक ही है जब मैंने सिसी को कहा है तो कहा है ऐसे सदन नी चलेगा और भाइक के बाइक सदन नी चलाना चाहए जलत तरीका है नो ऐसे सदन चलने वाला नहीं है जो माने सदेशन टेबिल पाया है उनके खिलाब कारवाई होगी कि अधिये आप भी बैठिये मानी मंत्री जी भारत मानी मंत्री जी पारत बैठिये भारत माता ने बैठिये प्लीज़ ब्रादर मैं बहुत शान्ती से सुन रहा हूं इसका तरीका ये नहीं है उच्छी को क्या आप टेबिल पर आहें गलब गलब तरीका है यह आप आप जैसे मैंने जैसे मैंने जैसे मैंने बाशन के शुरूआत में बोला भारत एक आवाज है भारत हमारी जनता की आवाज है दिल की आवाज है उस आवाज की हतिया आपने मनिपूर में की इसका मतलब भारत माता की हतिया आपने मनिपूर में की भारत माता को आपने मनिपूर के लोगों के मारा आपने मनिपूर के लोगों को मार कर भारत की हज्या की है आप देश द्रोही हो आप देश भग नहीं हो आप देश प्रेमी नहीं हो आप देश धोई हो आपने देश की हतिया मनिपूर में की प्लीज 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 पेड़े प्लीज पेड़े प्लीज पेड़े आप सवाल उपता है आप बेड़ना चाहते हैं नहीं पेड़ना चाहते हैं मनिपूर में हिंदुस्तार की हत्या किये है भारत बाता की हत्या किये है मनिपूर में मनिपूर के लोगों के दिल में सब्सक्रागा चिसलते हैं प्रशनी इसमर्टा अभ Draghi आप भारत मता के रख़ाले नहीं हो हमा फारफ मतत के हद्यार होाँ प्लीज इस फ्लीज प्लीज और मिकोज देखिये मानिस दर्शकाहं प्लीज प्लीज माने सदर्शकन भारत मा हमारी माга है हमें सदन में बोलते समें सैयम भरतना चाई मैराया मैं मेरी मां की हट्या की मनिपूर में एक मिरी माँ यहां बेठी है दूसरी माँ को आपने मनिपूर में मारा है और हर रोज जब तक आप हिंसा को बन नहीं करोगे तब तक आप मेरी मा की हदिया कर रहे हो हिंदुस्तान की सेना मनिपूर में एक दिन में शांदी रा सकती है हिंदुस्तान की सेना का आप प्रयोग नहीं कर रहे हो क्योंकि आप हिंदुस्तान को मनिपुर में मारना चाते हो तो अगर नरेंद्र मोधी जी हिंदुस्तान के अवाज नहीं सुनते है अगर हिंदुस्तान के दिल की अवाज नहीं सुनते है तो किसकी अवाज सुनते है दो लोगों की कि दो लोगों की आवाज सुनते हैं इसकी आवाज सुनते हैं और इसलिए सुनते हैं नौ यह गलत तरीका माने सुदेशे आपका गलत तरीका है आप सीनियर सुदेशे हैं आप इस तरीके आप आर सदर में मत करिए आप बात करिए लेकिन इस तरीके से पोट्रेल लाना यह उचितने हैं किसी तरीके से रावन रावन दो लोगों की सुनता था मेगनाद और कुम्बकरद वेसे ही नरेंद्र मोधी दो लोगों की सुनते हैं अमिद शाह और अदानी भाई और भेड़ों लंका को लंका को हनुमान नहीं चलाया था लंका को रावन के अहंकार ने चलाया था प्लेज माने सदेशे आप सही हमिक बोलें आप ये सदन है आप तरीके से बोलें माने सदन की रावन को नहीं मारा था रावन के अहंकार ने रावन को मारा था आप पूरे देश में केरोसीन भेक रहे हो आप पूरे देश में केरोसीन भेक रहे हो आपने मरपूर में केरोसीन भेकी अपने चिंजारी लगा दी अब आप भर्याना में कर रहे हो पूरे देश को आप जलाने में लगे हो आप पूरे देश में भारत माता की हत्या कर रहे हो धन्यवाद की तर